Hello everyone, welcome to Aparna's kitchen. मैं हूं अपर्णा। फ्रेंड्स, आज मैं लाई हूं रोटी और Maggi का बहुत ही टेस्टी नाश्ता। जब कभी रोटियां बच जाएं तो इस तरह से आप Maggi और रोटी का ये सुपर टेस्टी नाश्ता ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए बनाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने ये रोटियाँ ले ली हैं। जो भी रोटियाँ बच जाती हैं सुबह की शाम को या फिर दोपहर की शाम को या फिर शाम की सुबह, तो आप कोई भी रोटियाँ ले सकते हैं। आप ताज़ी भी रोटियाँ ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये मैंने चार रोटी ले ली हैं। तो ये मेरी दोपहर की बची हुई रोटियाँ हैं जो शाम को मैं इन्हें यूज़ कर रही हूँ। तो इन रोटियों से आप बहुत ही टेस्टी नाश्ता बना सकते हैं। तो देखिए अब यहाँ पे मैंने ली है ये Maggi. तो मैंने ये छोटे वाले पैकेट लिए हैं। आपके पास छोटे या बड़े जैसे भी पैकेट हैं आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे दो पैकेट से आज हम Maggi का जो नाश्ता है वो बनाएंगे। तो अब हम इसे ओपन करेंगे तो दूसरा पैकेट भी हम खोल लेते हैं। और जो हमारा ये Maggi मसाला है इसे हम साइड में रख देंगे अभी। और ये जो हमारी Maggi है इसे हम इस तरह से हाथों से क्रश कर लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे छोटा-छोटा नहीं करना है। इस तरह से हम इसे तोड़ लेते हैं दो पीसेस में। अब देखिए यहाँ पे मैंने लिया है एक पैन। पैन में मैंने डाला है छोटा चम्मच रिफाइंड ऑयल। और अब इस ऑयल को हम फैला देंगे पैन में। और ऑयल जब थोड़ा सा गर्म हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटे साइज का प्याज बारीक कटा हुआ, साथ ही एक ग्रीन चिली। तो ये ग्रीन चिली जो रेड हो जाती है वही वाली ये ग्रीन चिली है। तो देखिए इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज हुआ है। तो बस हमें प्याज को इतना ही फ्राई करना है, इसे ब्राउन नहीं करना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक पैकेट Maggi मसाला का। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो देखिए यहाँ पे हम एक कप पानी ऐड कर रहे हैं। तो एक कप से ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है। अब मिक्स कर देंगे अच्छे से और पानी में एक बॉयल आने देंगे। तो देखिए पानी में बॉयल आ चुका है। अब हम यहाँ पे इसमें अपनी Maggi ऐड कर देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे।
अब देखिए इसमें मिक्स करेंगे कुछ मसाले। तो यहाँ पे देखिए मैंने आधा छोटा चम्मच लिया है काश्मीरी रेड चिली पाउडर, ये कम तीखा होता है और कलर भी इससे अच्छा आता है। वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर कलर के लिए और वन फोर्थ टी स्पून जीरा पाउडर ऐड करेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे हम और मसाले इसमें नहीं ऐड करेंगे, बस इतने ही मसाले इसमें ऐड करेंगे क्योंकि इसमें Maggi मसाला भी ऐड किया है मैंने। तो अब देखिए हम इसे हम ढक देते हैं और एक मिनट के लिए हम इसे कुक करेंगे लो टू मीडियम हीट पे। और देखिए एक मिनट हो चुका है और हमारी Maggi देखिए हाफ कुक हो गई है। और अब हम इसे फिर से चला देंगे, पानी बिल्कुल भी नहीं इसमें बचा है। और अब हम इसे दोबारा से ढक देंगे और दोबारा से हम इसे तीस सेकंड्स के लिए फिर से पका लेते हैं। तो देखिए तीस सेकंड्स भी हो गए हैं और हमारी Maggi देखिए इस तरह से पक गई है और इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है। तो Maggi के दो पैकेट्स के लिए एक कप पानी इनफ है, तो एक कप से ज़्यादा पानी ना ऐड करें। तो देखिए गैस को ऑफ़ कर दिया मैंने और Maggi को हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। और आगे का स्टेप देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो हमारी रोटियाँ हैं, तो ये रोटी हम एक साइड रख देते हैं, एक रोटी हम इसमें से लेते हैं और इस पर हम लगाएंगे अपना ये पिज्ज़ा सॉस। तो पिज्ज़ा सॉस इस तरह से लगा लीजिएगा। आपके पास पिज्ज़ा सॉस नहीं है तो आप यहाँ पे टमाटो केचप भी लगा सकते हैं या फिर आप ग्रीन चटनी भी लगा सकते हैं, धनिया पुदीना की ग्रीन चटनी, या फिर आप पिज्ज़ा सॉस घर पे बना सकते हैं, जैसे टोमेटो केचप और चिली सॉस और उसमें थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल दीजिए, ये पिज्ज़ा सॉस बन जाएगा। तो इस तरह से मैंने देखिए अच्छे से लगा दिया है। अब हमारी जो Maggi है वो भी ठंडी हो चुकी है। तो अब हम यहाँ पे लेते हैं Maggi. तो आधी Maggi हम यहाँ पे रख देंगे रोटी पे और इसे अच्छे से फैला देते हैं। तो रोटी बिल्कुल भी दिखनी नहीं चाहिए ऊपर से। तो Maggi को आपको यहाँ पे अच्छी क्वांटिटी में रखना है, कम नहीं रखना। तो अब देखिए यहाँ पे हम इस पे सब्जियाँ ऐड करेंगे। तो सब्जियों में मैंने यहाँ पे मिर्च इस तरह से कट की है, देखिए ये रेड चिली होती है जो वो वाली। और अभी मैंने यहाँ पे फ्रोजन मटर ली है, टमाटर और धनिया पत्ती और प्याज। तो सब्जियों को मैंने इस तरह से लंबाई में कट किया है। टमाटर के मैंने बीज निकाल दिए हैं, फिर मैंने कट किया है। अब इस तरह से हम इस पर रख देते हैं। तो जो भी सब्जियां आपको पसंद हैं, जो भी सब्जियां आपके घर में हैं, वो आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। प्याज को इस तरह से फैला दिया है। अब इस पर डाल देंगे इस तरह से चिली, और चिली को ऐड करने के बाद यहाँ पे टमाटर डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप कैप्सिकम ले सकते हैं। तो जो भी सब्जियाँ आपके पास हैं वो ले सकते हैं। तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, जो सब्जियाँ मैंने ली हैं वो आप लें, आप कोई सब्जियाँ ले सकते हैं और सब्जियों के बिना भी आप इसे बना सकते हैं। तो अकेले Maggi से भी आप इसे बना सकते हैं। तो इन्हें अच्छे से हम डाल देंगे। और आपके पास ग्रीन हरी मटर है तो आप बॉयल कर लीजिए, फ्रोजन है तो आप उसे गर्म पानी में डाल दीजिए, सॉफ्ट हो जाएगी, तो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और अब देखिए यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा चाट मसाला।
आप यहाँ पे ऑरिगेनो भी डाल सकते हैं। और अब ये रेडी है। तो देखिए कितना टेम्पटिंग लग रहा है दिखने में, बहुत ही ज़्यादा, और खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट होगा। तो अब चलिए चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे देखिए पैन रख दिया मैंने और इस पे डाल देंगे थोड़ा सा ऑयल, करीब एक छोटा चम्मच, और ऑयल को अच्छे से हम फैला देते हैं पैन में। और ऑयल हमारा जब थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे अपना Maggi मसाला। तो एक पैकेट मैंने Maggi में ऐड किया था और दूसरा पैकेट ये बच गया था, तो यहाँ पे हम आधा पैकेट ही यहाँ पे ऐड करेंगे। तो इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं ऑयल में। और अब देखिए ऑयल भी गर्म है और मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे अपना रोटी पिज्ज़ा, रोटी Maggi पिज्ज़ा जो भी कह सकते हैं। और अब यहाँ पे देखिए इसको हम दूसरी रोटी से कवर करेंगे। तो दूसरी रोटी पे भी आप अगर चटनी या फिर सॉस लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं और अच्छे से इसे कवर कर देंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पे एक चीज़ मैं इसमें डालना भूल गई, तो अब हम इसमें डाल देते हैं नमक, क्योंकि नमक मैंने नहीं ऐड किया है, ना ही मैंने Maggi में ऐड किया है और ना ही मैंने अभी ऐड किया है। तो नूडल्स में नमक होता है बट इतना नहीं होता है, तो थोड़ा सा मैं यहाँ पे नमक ऐड करूँगी। अब इसे हम दोबारा से कवर कर देंगे दूसरी रोटी से, और जो मसाला हमारा पैन में है उसको अच्छे से हम इस तरह से रोटी को चलाएंगे ताकि मसाला सारा रोटी पे आ जाए। और अब हम इसे ढक देंगे। तो ढक के हम इसे एक मिनट के लिए सेक लेंगे लो टू मीडियम हीट पे। और देखिए एक मिनट हो चुका है और अब हम इसे पलट देते हैं। तो पहले हम इसे हटा लेते हैं और अब यहाँ पे हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच रिफाइंड ऑयल फिर से। और आप चाहें तो आप जो Maggi मसाला बचा है वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो देखिए अब हम इसे पलट देते हैं। तो इसे दूसरी साइड भी हम सेक लेते हैं। तो इसे हम इस तरह से पलट देंगे और देखिए कितना अच्छे से सिका हुआ है, कितना क्रिस्पी हो चुका है। तो देखिए इस तरह पलटने पे जो हमारी सब्जियां निकल जाती हैं थोड़ी सी, उन्हें हम ठीक कर देंगे और हम इसे फिर से दोबारा से सेक लेते हैं ढक के एक मिनट के लिए। और देखिए फ्रेंड्स कितना ज़्यादा क्रिस्प लग रहा है, कलर कितना प्यारा आया है और ये दोनों साइड अच्छे से क्रिस्प हो चुका है। तो अब हम इसे गैस से हटा लेते हैं, गैस को ऑफ कर देंगे। और देखिए बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी, बहुत ही ज़्यादा चटपटा। तो अब इसे कट करेंगे, तो कट करके भी आपको दिखा देते हैं। फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है और आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही आप बताइए कि इस नाश्ते को हम क्या नाम दें, स्टफ्ड Maggi Roti सैंडविच या फिर कुछ और। तो जो भी नाम इसके लिए सूट करे वो आप बताइए कमेंट में। और आप भी बनाइए, जब भी रोटी बच जाती हैं तो इस तरह से आप बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। तो आप भी ट्राई कीजिए इस न्यू रेसिपी को। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में। Thanks for watching, bye bye.